जय श्री कृष्णा दोस्तों, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दोस्तों, इस वर्ष 2023 में बसंत पंचमी को लेकर कई लोगों के मन में कंफ्यूजन चल रहा था कि 25 को मनाई जाए या 26 को मनाई जाए, लेकिन वसंत पंचमी गुरुवार 26 जनवरी को ही मनाई जाएगी, क्योंकि सनातन धर्म में हर त्यौहार को उदया तिथि के अनुसार ही मनाया जाता है और पंचमी तिथि 25 जनवरी को दोपहर बारह बजकर चौंतीस मिनट पर अवश्य शुरू हो रही है, लेकिन गुरुवार को 26 जनवरी को सुबह दस बजकर अट्ठाईस मिनट तक रहेगी। इसलिए उदया तिथि के अनुसार देखा जाए तो बसंत पंचमी 26 जनवरी को ही मनाई जाएगी और वैसे भी देखा जाए तो इसका सबसे ज्यादा महत्व 26 जनवरी को मनाने, कई लोगों ने मान भी लिया है कि 25 जनवरी को बसंत पंचमी है, लेकिन बसंत पंचमी सही तरीके से देखा जाए तो 26 जनवरी को ही मनाई जाएगी। इस बार गुरुवार का दिन जो देवी माता सरस्वती का ही दिन माना जाता है और इसी दिन बसंत पंचमी पड़ रही है। ऐसे में इस दिन देवी माता सरस्वती जल्द ही आसानी से प्रसन्न होकर अपने भक्तों को शीघ्र आशीर्वाद प्रदान करेंगी। बसंत पंचमी का दिन अबूझ मुहूर्त के नाम से जाना जाता है, शायद आप जानते ही होंगे। यानी इस दिन कोई भी कार्य करने के लिए आपको मुहूर्त देखने की आवश्यकता नहीं है। बसंत पंचमी के दिन कोई भी आप नया काम शुरू कर सकते हैं और पूजन करने का सही समय वैसे 7 से 8 बजे तक का ही शुभ रहेगा। यह समय माँ शारदा की पूजन के लिए बहुत ही उत्तम बताया जा रहा है। इस दिन दोपहर को एक बजकर तीस मिनट से 3 बजे तक राहु काल रहेगा, इसलिए आप भूलकर भी इस दौरान कोई भी शुभ कार्य ना करें। इससे पहले या बाद में भी किया जा सकता है, क्योंकि वैसे तो दस बजकर अड़तीस मिनट पर पंचमी तिथि सम, का समापन हो जाएगा, लेकिन पूरा दिन ही माना जाएगा। जब उदया काल है तो पूरा दिन ही पंचमी तिथि मानी जाएगी। तो आप उसके बाद में भी आप कोई भी शुभ कार्य करना चाहते हैं, कोई लेके बैठे हैं, सोच रहे हैं, तो आप बस एक बजकर तीस मिनट से लेकर 3 बजे तक ना करें, क्योंकि इस समय राहु काल है, उस समय कार्य कोई भी शुभ कार्य करते हैं तो उत्तम नहीं माना जाता। और देखा जाए तो इस दिन एक नहीं कई शुभ योगों का निर्माण हो रहा है। इस प्रकार है जैसे शिव योग, सिद्ध योग, रवि योग, सर्वार्थ सिद्धि योग, बाशी योग, सुनफा योग, गज केसरी योग, यानी इन सभी योगों को मिलाकर ये बसंत पंचमी आई है। और इसमें सभी कार्य, यानी कोई भी आप कार्य करते हैं, सोचते हैं तो संपन्न और सिद्ध होते हैं। बसंत पंचमी की यदि अपन देखें तो सरस्वती पूजन कैसे किया जाना चाहिए। जैसे बसंत पंचमी के आप दिन सुबह जब उठते हैं तो सबसे पहले तो धरती माँ को स्पर्श करके नमन करें। ये आपके बहुत सारे कष्ट हरने का पूरा इन एक तरह से सबसे शुरुआत होती है। फिर स्नान जब स्नान वगैरह से आप निपट जाएं, उसके बाद पीले रंग के कपड़े पहने। बिल्कुल विशेष करके आप ध्यान करके रखें कि इस दिन पीले वस्त्रों को ही धारण करना चाहिए। पीला रंग वैसे भी समृद्धि, ऊर्जा का प्रतीक माना जाता है। इसके बाद आप माता सरस्वती की यदि प्रतिमा है तो आप उसको गंगा जल से स्नान कराएं। यदि नहीं है, आपके पास फोटो है तो आप छींटे दे सकते हैं, नहीं है तो मानसिक स्मरण भी कर सकते हैं। पीले या सफेद रंग के ही कपड़े यदि आपकी प्रतिमा है तो आप वस्त्र पहनाना चाहते हैं तो पीले या सफेद रंग के वस्त्र ही चुनें, और नहीं तो आप पीले और सफेद रंग के पुष्प भी चढ़ा सकते हैं। फिर बाद में मूर्ति पर चंदन का तिलक, हल्दी, फल, पुष्प, रोली, केसर, चावल, जो भी आप अर्पित करना चाहते हैं, जो भी आप सामर्थ्यवान हैं, वह कार्य करें। माँ को बूंदी या बूंदी के लड्डू के साथ दही और हलवे का भोग लगाएं। बहुत सारे ऐसे उपाय हैं जो इस दिन यदि कर लिए जाएं तो जीवन के बहुत सारे कष्ट मिट सकते हैं। वैसे मैं पंचमी का ये गुप्त नवरात्रि भी चल रहे हैं, तो एक पंचमी का सबसे अंत में जो मैं उपाय बताऊंगी, सबसे श्रेष्ठ उपाय, इसलिए भूल कर भी आप इसको वीडियो को स्किप ना करें और पूरा देखें, क्योंकि आप छोटे-छोटे जो मैं उपाय बताती हूँ कई लोगों को कर कर वो फायदे हुए हैं। माँ शारदा के चरणों में यदि आपका ऐसा लगता है कि बच्चा पढ़ने में कमजोर है तो माँ शारदा के चरणों में उससे कॉपी, पेन और पुस्तक रखवा कर, और चाहे आप इस मंत्र का जाप कर लें, यदि बच्चा छोटा है तो ओम एम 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 महासरस्वती नमः। यदि अपने बच्चे को बिठाकर आप कॉपी, पेन और पुस्तक रखकर माँ सरस्वती के चरणों में, माँ शारदा के चरणों में रखकर और इस मंत्र का आप 108 बार जाप कर लेते हैं तो इससे बच्चे की बुद्धि का विकास होगा, उसका पढ़ने में मन लगेगा। इसी प्रकार जो vasantpanchmi के दिन जिन बच्चों को 2.5 से 3 साल के बच्चे हैं अभी और भी पढ़ना अपने स्कूल में नहीं डाला है या शुरू ही किया है, तो उनकी जीभ पर चांदी की कलम या फिर अनार की लकड़ी से की कलम से आपको ओम लिखना चाहिए। इससे भी आपका बच्चा बहुत ही संस्कारी और पढ़ाई में तेज कुशाग्र निकलेगा और जीवन में कोई भी प्रकार की असफलता नहीं मिलेगी उसे, हमेशा सफलताओं की ओर अग्रणी होगा। इसी प्रकार यदि कुंडली में बुध ग्रह कमजोर है और पढ़ाई में मन नहीं लगे तो vasantpanchmi के दिन माँ सरस्वती का पूजन करके पीले पुष्प अर्पित करना चाहिए और चंदन की माला से ओम एम सरस्वती नमः इस मंत्र का जाप करना चाहिए। मैं एक बहुत ही सरल सा उपाय बता रही हूँ, जो लोग सफलता पाना चाहते हैं, जीवन में आगे बढ़ना चाहते हैं और यदि नौकरी की तलाश में हैं, आप नौकरी नहीं मिल रही है या नौकरी के लिए प्रतियोगी परीक्षा इंटरव्यू की तैयारी कर रहे हैं, उन्हें सफलता प्राप्ति के लिए vasantpanchmi के दिन 5 शमी पत्र ले लें, 5 बेलपत्र ले लें और 5 ही मूंग के दाने ले लें और 5 सफेद पुष्प। इस प्रकार ये सब सामग्री को लेके शिवालय जाएं, शिवलिंग पर अर्पित करें और एक लोटे में, एक कलश में जल और काले तिल मिलाकर भोलेनाथ पर समर्पित करें, अभिषेक करें और अभिषेक करते समय अपना नाम, अपना गोत्र या जिसके लिए आप कर रहे हैं, जिसकी नौकरी के लिए कर रहे हैं, यदि आप अपने पति के लिए कर रहे हैं तो महिला कर सकती है, लेकिन इस समय उनको नाम, अपने पति का नाम और गोत्र का स्मरण करना होगा। यदि आप अपने बच्चे के लिए करते हैं तो आप अपने बच्चे का नाम लें, उनका गोत्र लें और स्मरण करें और प्रभु से विनती करें। और ऐसा आप पांच सोमवार यानी vasantpanchmi के दिन करते हैं तो उसका श्रेष्ठ फल प्राप्त होता ही होता है। इसके बाद आप ये कार्य सोमवार को करें। ऐसा करने से आप यदि नौकरी नहीं मिल पा रही है, परेशान हो रहे हैं, तो आपको अवश्य, या आपके पति के लिए कर रहे हैं, आप बच्चे के लिए कर रहे हैं, तो अवश्य उन्हें अच्छी से अच्छी नौकरी मिलेगी, बहुत ही जल्दी सफलता मिलेगी। आप ये उपाय अवश्य कर कर देखें। और जैसा मैंने कहा था कि मैं अपने वीडियो के अंत में बहुत ही अच्छा उपाय बताने वाली हूँ। एक और जो अभी माघ मास की न-, गुप्त नवरात्रि चल रहे हैं, उसकी पंचमी आ रही है, जो कल है, 26 जनवरी को है। आप ये वाला उपाय अवश्य करें। जिनके बच्चों का विवाह, यदि विवाह योग्य हैं, उम्र निकलती जा रही है, या आप स्वयं हैं, आप स्वयं का विवाह नहीं हो पा रहा है और आप काफी समय से प्रयास कर रहे हैं, तो आप यह कार्य अवश्य, यह उपाय अवश्य कर कर देखें। बहुत ही सरल सा उपाय है। इसके लिए आपको एक आम का पत्ता लेना है और आम के पत्ते पर आप दो भी ले सकते हैं आम के पत्ते, और एक भी ले सकते हैं। आप आम का पत्ता लें और थोड़ी सी हल्दी घोल के रख लें, थोड़ा सा कुमकुम घोल के रख लें और थोड़े से चावल अक्षत, चावल अक्षत होने चाहिए, टूटे फूटे नहीं होने चाहिए। थोड़े से चावल लेकर रोली में, अ, कर लें और थोड़े से चावल लेकर आप, अ, हल्दी में कर लें, यानी आपको हल्दी में भी करना है और कुमकुम में भी करना है। और आप एक पत्ते पर दो पत्ते लेते हैं तो एक आम के पत्ते पर स्वास्तिक हल्दी से बना लें और एक, अ, आम का पत्ता, जो दूसरा वाला आम का पत्ता है, उस पर आप कुमकुम से स्वास्तिक बना लें। और जो कुमकुम वाला स्वास्तिक वाला पत्ता है उस पर हल्दी से मिले हुए चावल रखें, जिसमें जिसको आपने हल्दी से किया उन चावलों को रखें। और जो हल्दी वाली स्वास्तिक वाला आपके पास आम का पत्ता है उस पर आप कुमकुम वाले चावल रखें और रखकर जिस बच्चे के विवाह के लिए, जिस भी व्यक्ति के विवाह के लिए, यदि कन्या है या, उम, वर है, जो भी है, आप जिसके विवाह के लिए कर रहे हैं उनके दोनों हाथों में दोनों पत्ते संभला दें, दे दें हथेली पर, और उनका नाम और गोत्र का उनको बोलें कि अपने नाम और गोत्र का स्मरण करते हुए ये नीम के पेड़ के नीचे रख दें और मन में कामना करें कि मेरा जल्दी शुभ विवाह जल्दी तय हो जाए। आप ये कार्य कर कर देखें, ये उपाय कर कर के देखें, कितनी जल्दी आपको इसका असर देखने को मिलेगा। बहुत कम समय में उस बच्चे का विवाह तय हो जाएगा। कर कर देखें, लेकिन विश्वास के साथ। आप पर और आपके पूरे परिवार पर भोलेनाथ की कृपा हमेशा बनी रहे। आप सभी को बसंत पंचमी की शुभकामनाएं। अपने कमेंट्स में जय माँ सरस्वती लिखना ना भूलें। ओम नमः शिवाय।